हाली में बिग बॉस ने घरवालों को लक्षरी बजट टास्ट दिया लेकिन टास्ट के शुरू होने से पहले ही घरवालों में तनातनी का महौल बना हुआ है इस बार सपना चोधरी घरवालों के साथ जगड़ा करती हुई दिखाई देती है बतावें की घर की गार्डन एरिया को डाइनोसौर पार्क में तब्दील कर दिया है विकास गुपता, लब, त्यागी और पुनीश शर्मा घर के तीन डाइनोसौर्स हैं जिनने जेल में बंद करके रखना है तो घर के दूसरी तरफ बाकी घरवालों को इन डाइनोसौर्स की देख रेक करनी है तो वहीं स्टास के साथ घर के नई कप्तान का भी चुनाव होने वाला है गार्डन एरिया में इन घरवालों की तस्वीरे रखी गई है इस तास में डाइनोसौर्स सबसे पहले सपना चौत्री की तस्वीरों को नश्ट करने वाले थे इस बात को विकास गुपता आकर घरवालों को बताते हैं कि लफ सपना को घर का अगला कप्तान नहीं बनाना चाहते वो कहते हैं कि लफ़ चाहते हैं कि वो सपना की तस्वीर को पहले नश्ट करे वही इस बात को सुन सपना गुस्सा हो जाती है और अपनी तस्वीर को नश्ट कर देती है इतना ही नहीं वो टास्ट छोड़ कर घर के अंदर जाती है तब पीछे पीछे हितेन भी उनके पास जाते हैं और कहते हैं कि हर बार हम लक्षरी बजट टास्क को हार जाते हैं इतना ही नहीं सपना इस बार हितेन से भी लड़ लेती है और दोनों की बीश लड़ाई हो जाती है वैसे दूसा मौका है जब हितेन का घरवालों पर गुस्सा नज़र आये हो इससे पहले हितेन अकास जड़लानी के साथ भी लड़ाई कर चुके है देखना दिलचस्प रहेगा कि क्या सपना की कारण घरवाले इस बार का लक्षरी बजट भी हार जाएंगे या नहीं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और बिग बॉस से चोड़ी खबरों के लिए देखते रही है न्यूज एक्सप्रेस